किसी के पति को छिनने से वो तुम्हारा पती नहीं हो जाएगा तुम सिंदूर लगाड़ी हो सोच रही हो अग आज कल बच्चा हो जाएगा तो मुझे रख लेगा इसको छोड़ देगा क्या बच्चा एक प्यार को निभाने के लिए बच्चा मुद्धा होना चाहिए एक प पति पतनी है अगर पति पतनी है रिस्था है तो एक प्यार सी रिस्था को निभाया जाता है मुझे सब बोलता है अगर तुम्हारा बच्चा रहता ना तो तुम्हारा पती कभी छोड़ता नहीं ऐसी बहुत सी महिला हैं, कोट में दौर रही हैं, जिनके बच्चे भी हैं, तब भी उनको इनसाफ नहीं मिल रहा है, क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों इसका कोई जवाब नहीं देता है, क्यों ऐसा किया जा रहा है, हड किसी के साथ में, हड कोई के माँ है ना, हम अपने सुसराल म कुछ कहने का बाद नहीं देखकर बहुत अजीब लगता है इन सबसे हम भी बहुत परशान हो जाते हैं कानून पर है वरुसा है सिविल कोर्ट से अगर जीत हुआ है तो हाई कोर्ट से भी जीतेंगे और जो लोगों के सामने बोलते हैं कि देखना ना कितना दिन नहीं कुछ से कितना कड़ेगे घर छोड़कर भाग जाएगे एक अकेली अगर उसका पती छोड़ दिया ना तो लोग कलंग उठाता है कि नहीं लड़की में घोट होगा ना इसी कारण छोड़ दिया है ऑगर यहां देखरा है कि जो आच्छू जो निकल रहा है जो ड़दाप लोगों को दिख रहा है सोच रहा है कि लड़की कितना प्रतारित हो लवा है यह लेकिन सही लड़की होना इस धर्थी पर जीना बहुत मुश्किल है अगर यह लड़की आई है अगर लड़की अच्छी है साथ सुत्रा मान के हो तो भाईया उकराब आदमी परसान करतो आलोचना लगाई तो लड़की दून नमबर के हो तो भाईया अगर किसी से अफ्यार है और उसके बाप जी भी साधी भी की रहती है तब दूसरा शाधी कर ले ना घर से चड़ बढ़ गए तो लड़की अच्छी हो जाती है और एक अच्छी लड़की अच्छी नहीं रहती है उस पर अगलंग उठाया जाता है लेकिन ये बहुत गलत है ये समाज भी बहुत करते हैं हम एक नॉर्मल पढ़िवाड की लड़की थे आज की इंसान से साधी करेकर मेरा चिंद की ना मेरा भैसुर बत्तर करने के लिए चाहा और वो इंसान कर भी दिया वो मुझे सुरू से बोलता था कि हम दूर कर देंगे दूर कर देंगे आज मेर अच्छे होते हैं इसी कारण लोग सबको बोलता है कि इसका बोली करवा है जारे निसको अना इसका इसका इसमें छोड़ दिया है कोई लड़की का अगर बोली करवा रहे तो उसका पती छोड़ देगा उस इंसान को सराम नहीं आता है ये ठोब नहीं उसकी बेन मेरे घर मेरे रहती है पेर भाई रखा हुआ है और मुझे रोहने के लिए अगे अंदर से घुटा लगता है लगता है कब क्या कर ले मुझे को समझ में नहीं आता है हम स्रीफ जिंदा है तो अपने माबाप के लिए मम्मी पाबा की गारण जिंदा नहीं तो मुझे मढ़ने का सब्सक्राइब लगता है कि ये लोग मुझे माड़ भी देंगे अके लिए कोई बात नहीं है तो रहा कोई नहीं चुएगा बस हम इतना ही काना चाहेंगे कि हम पहले भी समझा और अभी भी समझा आसु बहा के अपने अंदर की कमजोरी को नहीं दिखाना किसी को आसु को छिपा के इसको आग का दम भवारा बना कि उन लोगों पर ब्लास्ट कर देन रोना ने आसु पहुच अपन यहां से पहले आसु पहुच तो लिजे भई आप इसको समाप के लिए आसु पहुच आप